Hi friends, welcome back to my channel. मैं हूं सबिता और आप देख रहे हैं SABITA'S CREATIVITY AND LIFESTYLE। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के साथ Orchid के बारे में शेयर करना चाहती हूं, जो कि मैं दो साल से उसके ऊपर काम कर रही हूं और मुझे सक्सेस भी मिला है। फ्लावरिंग अभी मेरा Orchid मुझे दे रहा है, इसीलिए उस खुशी को दोस्तों आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहती हूँ। दो साल पहले दोस्तों मैं थ्री टाइप्स ऑफ Orchid छोटा छोटा सा लाई थी। एक है डेंड्रोबियम और सेकंड है फिलोनॉप्सिस और थर्ड है कैटेलिया। ये तीनों Orchid में कैटेलिया, कैटेलिया के बारे में एक्सपेरिमेंट करते करते वो खराब हो गया और दोनों डेंड्रोबियम और फिलोनॉप्सिस अभी मेरे पास है और डेंड्रोबियम में बहुत सारे फ्लावरिंग हो रहा है और फिलोनॉप्सिस में अभी कलियां निकल रहा है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये है मेरा डेंड्रोबियम। दो साल पहले इसको मैं नर्सरी से लाई थी। ये है फिलोनॉप्सिस। देखिए कितना छोटा प्लांट है। ये फिलोनॉप्सिस दोस्तों मैं दो सौ रुपये में लाई थी और डेंड्रोबियम फोर फिफ्टी। इसमें फ्लावरिंग भी था जिस टाइम मैं खरीद कर लाई थी और उसको मैं डिवाइड करके देखिए कितने सारे प्लांट्स मैंने तैयार कर दिया है। दोस्तों, जब भी नर्सरी से आप Orchid प्लांट खरीद कर लाओगे, एक साल तक तो बिल्कुल उसे डिवाइड करके प्रोपागेशन नहीं करना चाहिए, जो कि मैंने कैटेलिया को कर दिया था और ख़राब हो गया था। उसके बाद दोस्तों मैंने एक साल बाद डेंड्रोबियम को डिवाइड करके प्रोपागेशन किया है। Orchid को डिवाइड करने के लिए दोस्तों उसका मीडिया एक अलग सा मीडिया बनाना पड़ता है। मिट्टी में या कोकोपीट में Orchid को नहीं लगाया जाता है। उसके लिए बर्क चाहिए, चारकोल चाहिए और जो कोकोनट का जो ऊपर वाला हिस्सा उसको छोटे छोटे पीसेस में काट कर सुखा के एक बढ़िया सा मीडिया बनाना पड़ता है। उस मीडिया में ही Orchid को लगाना चाहिए दोस्तों। और सारे चारकोल और जो बार्क और कोकोनट पीस को डायरेक्ट नहीं लगाना चाहिए, उसको थोड़ा स्टेरलाइज करके कढ़ाई में गरम करके स्टेरलाइज करके ठंडा होने पर उस मीडिया में आप Orchid को लगाएं। देखिए उसके बेबी प्लांट्स भी एक साल के बाद निकल जाता है Orchid plants में, उसको कीकी बोलते हैं।
मेरे तो बहुत सारे केकी निकल आए हैं। और दोस्तों Orchid plants को लगाने के लिए अलग सा पॉट भी मिलता है मार्केट में। बहुत सारे डिज़ाइन में टेराकोटा में भी मिलता है, प्लास्टिक में भी, सिरामिक में भी, उसमें बहुत सारे छेद होता है। तो दोस्तों देखिए मैं कैसे प्रोपागेट कर रही हूँ। और ये शाम के टाइम था दोस्तों, काम करते करते शाम हो गया था, इसीलिए थोड़ा अंधेरा दिख रहा है। और उसके बाद देखिए दोस्तों, मैं छः गमले में उसको डिवाइड करके लगाई हूँ। लगाने के बाद दोस्तों, पंद्रह दिन के बाद मैंने क्या किया एन पी के नाइनटीन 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 एक लीटर पानी में एक ग्राम घोल के सारे पत्ते के ऊपर रूट्स में स्प्रे कर दिया था। ऐसे ही मैं वीकली वंस करती थी, स्प्रे करती थी एन पी के। और दोस्तों Orchid में वीकली वंस ही पानी देना चाहिए। डिवाइड करके प्रोपागेशन करने के बाद दोस्तों उसको मैं एक शेडी प्लेस में रख दिया था एक महीने के लिए। और वो सारे प्लांट्स को मैंने हमेशा मेरे किचन के पास ही रखती हूँ। और एक महीने के बाद ही दोस्तों देखिए मेरा फूल खिल गया है, इतना सुंदर दिख रहा है, आधा सूख भी गया है। लेकिन दोस्तों बहुत खुशी मिली मुझे ये फ्लावरिंग देख के। अभी तो Orchid ही लगाना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सारे Orchid कलेक्शन करने के लिए मन हो रहा है। और इसको हमेशा दोस्तों ब्राइट लाइट ज़्यादा पसंद है। आप डायरेक्ट लाइट में, इस डायरेक्ट सन में बिल्कुल Orchid plants आपके पास है तो बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखें। इंडोर में ही आप जहाँ ब्राइट लाइट आता हो, जैसे खिड़की के पास, बालकोनी में, ऐसे में आप Orchid plants को रख सकते हैं।
अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर दोस्तों लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। Thank you for watching this video. Gardening करें, खुश रहें, बाय।